ऑनलाइन प्लेटफॉर्म खोलना है लेकिन Payment gateway कौन सा यूज करना है ये नहीं पता है। डेडिकेटेड मैनेजर्स भी हो जो आपके इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करें with in a time frame के अंदर। अगर आपको एक अच्छा Payment gateway लेना है अपने ऑनलाइन स्टोर के लिए तो ये वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। इस वीडियो में मैं आपको Best payment gateway के बारे में बताने वाला हूं जो कि मैं खुद यूज करता हूं, और मैं अपना डैशबोर्ड भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि कौन सा ऐसा Payment gateway है जो आपको डेडिकेटेड मैनेजर भी आपको प्रोवाइड करता है, ट्रांजैक्शन होता है उस पर जो चार्जेस होते हैं ट्रांजैक्शन सेटलमेंट के वो भी सबसे कम चार्ज करता है। With in twenty four hours के अंदर ही आपके अकाउंट में आपका पेमेंट भी सेटल कर देता है। तो ये सब चीज अगर आपको जानना है तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। मैं हूं रवि रंजन और आप देख रहे हैं आपका खुद का चैनल online techworld. तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज बात करने वाले हैं हम ऐसे एक Payment gateway की जो कि बेस्ट है और चौबीस आवर्स के अंदर ही आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा और आप अपने वेबसाइट के साथ उसको इंटीग्रेट कर सकते हैं। Payment gateway provider india में काफी सारे हैं। काफी सारे Payment gateway में आपको अप्रूवल नहीं मिलेगी क्योंकि उनका प्रोसेस काफी लंबा होता है। किसी का प्रोसेस अगर शॉर्ट है तो आफ्टर बिजनेस स्टार्ट करने के बाद जब पेमेंट वगैरह आ गई तो वो बाद में जो है आपका पेमेंट रिलीज करने में काफी टाइम लगा देते हैं। तो ये सारी चीजें जो है आपको फेस करनी पड़ती है। लेकिन मैं जो पर्सनली यूज करता हूँ वो है कैशफ्री, और ये पिछले दो साल से मैं यूज कर रहा हूँ अलग अलग वेबसाइट पे और मुझे आज तक कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। तो because मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के बिहाफ पे मैं कैशफ्री आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। और कैशफ्री में सबसे अच्छी चीज ये है कि with in twenty four hours के अंदर ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाता है, वेरीफाई हो जाता है, उसके बाद एक्टिवेट भी कर देते हैं। और जो आपका फर्स्ट ट्रांजैक्शन होगा वो भी with in twenty four hours के अंदर ही आपके अकाउंट में ट्रांसफर भी कर दिया जाता है, जिससे कि हमें बिजनेस करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। Because अगर हमारा कैश फ्लो कहीं रुक गया तो end of the day suffer हमें करना होता है। तो वहां पर कैशफ्री काफी एक्टिवली काम करता है और हमारा कैश फ्लो कहीं पर भी रुके ना, इसका भी ध्यान रखता है। इसमें काफी सारे अदर फैसिलिटी भी है, बट मैं सिर्फ आज इस वीडियो में Payment gateway के बारे में बताऊंगा। और इसमें इमीडिएट रिफंड का भी ऑप्शन मिलता है, वो भी काफी किफायती रेट में, कि अगर किसी कस्टमर ने आपके वेबसाइट पे कोई ऑर्डर प्लेस किया और वो ऑर्डर कैंसिल हो गया किसी भी रीजन से, तो आप उसको इमीडिएट रिफंड भी कर सकते हो, जिससे कि वो कस्टमर आपका बना रहे कि नेक्स्ट टाइम जब वो आपके वेबसाइट पर आए तो वो पेमेंट करने के लिए सोचे ना। और इसका कमीशन भी काफ़ी कम है, सारे कमीशन के रेट्स जो है वो मैं आपको डेस्कटॉप पे दिखा दूंगा। और साथ में इनका जो बैक एंड सपोर्ट है, यानी कि जो कस्टमर केयर सपोर्ट है वो काफ़ी अच्छा है। आपको एक डेडिकेटेड मैनेजर दे देते हैं जिससे कि आप किसी भी टाइम ऑन कॉल फ़ोन पे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेल के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हैं और वो आपको इमीडिएट रेस्पॉन्स करेंगे। और इसमें ऑनबोर्ड होने के लिए आपको कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनी नहीं होनी है। अगर आप प्रोप्राइटरशिप में भी काम करते हो तो भी यहाँ पर जो है आपको अप्रूवल बड़े आसानी से मिल जाता है। अगर आपका shopify पे स्टोर है या फिर Woocommerce पे स्टोर है तो बहुत आसानी से इंटीग्रेट हो जाता है। तो बिना टाइम गंवाए हुए चलते हैं स्क्रीन पे और वहां पर मैं आपको दिखाता हूं कि आपको कैसे अपना अकाउंट फ्री में बनाना है। यहाँ पे पहले कोई चार्ज नहीं देना होता है और बहुत ही मिनिमम डॉक्यूमेंट सबमिट करना होता है। आपको एक जी एस टी चाहिए होता है, अपना एक आधार कार्ड चाहिए होता है, पैन कार्ड चाहिए होता है। जिस बैंक में आप पैसा मंगाना चाहते हो उसका एक कैंसिल चेक आपको लगता है यहाँ पे। इसके अलावा और कोई डॉक्यूमेंट की आपको रिक्वायरमेंट नहीं पड़ेगी। तो चलते हैं स्क्रीन पे और वहां पर मैं आपको दिखाता हूं कि आपको कैसे अपना अकाउंट बनाना है। साइन अप का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप डायरेक्ट वहां पर भी क्लिक करके इनके पेज पर जाकर अपना अकाउंट बना सकते हैं। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन पे।
तो हम कैशफ्री डॉट कॉम पर आ चुके हैं। ये कैशफ्री का ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर ये आपको देखने को मिल जाएगा। Payment gateway की रिक्वायरमेंट क्यों होती है? Payment gateway एक ऐसा बीच का मीडिएटर होता है कि जो कस्टमर जो पेमेंट करता है उस पेमेंट को वेरीफाई करता है और हमें कंफर्म करता है कि हाँ ये पेमेंट ऑथेंटिक है। तो उसके लिए हमें एक मीडिएटर की रिक्वायरमेंट होती है जिसे हम Payment gateway बोलते हैं। तो सारी पेमेंट जो है वो Payment gateway के थ्रू ही हमारे पास आएगी, जितने भी वेबसाइट पे पेमेंट होगी। तो जिस भी वेबसाइट पे Payment gateway एक्टिवेटेड नहीं है, इंटीग्रेट नहीं किया हुआ है, तो उस वेबसाइट पे डायरेक्ट पेमेंट का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो इसलिए हमें एक Payment gateway की रिक्वायरमेंट होती है। अब बात करते हैं कि कैशफ्री ही क्यों? Because Cashfree एक ऐसा प्लेटफॉर्म है या ऐसा Payment gateway है जो कि काफ़ी ईजिली इंटीग्रेट हो जाता है। इनका ऑनबोर्डिंग का जो प्रोसेस है वो बहुत इजी है, आसानी से ऑनबोर्ड हो सकता है, अपना अकाउंट बना सकता है, सारा काम ये ऑनलाइन ही होता है। यहाँ पर कहीं पर भी आपको कोई पेपर नहीं भेजनी, कोई मेल अलग से नहीं भेजनी, कोई डॉक्यूमेंट नहीं भेजनी, जो कुछ भी होगा ऑनलाइन इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर ही आपको करना पड़ेगा। तो पहले एक बार देख लेते हैं कि इनके साथ कौन कौन जुड़ा हुआ है। तो big basket, H D F C, Zomato, CRED, बड़ी बड़ी कंपनियां जो है इनका Payment gateway यूज कर रही है। जोमेटो हो गया, डिलीवरी, जियोमी हो गया, ये सारी कंपनी जो है इन्हीं का Payment gateway यूज कर रही है, जूम कार वगैरह सब। इसमें जो ये फीचर देते हैं, एक तो इंस्टेंट रिफंड, जो भी पेमेंट है, अगर कोई ऑर्डर कैंसिल हुआ तो इंस्टेंट रिफंड भी आप कर सकते हो। On demand pay out, bank verification, ये सारी फैसिलिटी आपको मिल जाता है। Product payment gateway, pay out, auto collection और मार्केट सेटलमेंट। हम फिलहाल Payment gateway की बात करेंगे। लोकल और इंटरनेशनल कहीं से भी पेमेंट आता है तो मैक्सिमम जो टाइम पीरियड है सेटलमेंट का वो टू डेज है, लेकिन ये मैक्सिमम है, within a one days, within a twenty four hours के अंदर ही मोस्टली हो जाती है सेटलमेंट इनके। इसके बाद हम आते हैं सीधा प्राइसिंग पे कि ये क्या चार्ज हमसे करता है। अगर हम इनका Payment gateway लेते हैं तो हमें क्या चार्ज पे करना होता है। अगर आप देखेंगे तो one point seven five percent जो है ये चार्ज करती है। सौ रुपये का पेमेंट हुआ है तो उसमें एक रुपया पचहत्तर पैसे ये अपना कमीशन चार्ज कर लेगी, जिसमें Visa, Master card, Maestro card, Google Play या अमेजोन पे, फोन पे, आई सी आई सी आई, नेट बैंकिंग, इनके थ्रू अगर पेमेंट होती है तो ये चार्ज करते हैं। जीरो पर ट्रांजैक्शन जो है यू पी आई के थ्रू अगर हुआ या रुपे कार्ड के थ्रू अगर हुआ तो जीरो परसेंट चार्ज है। पे लेटर या कार्डलेस ई एम आई जितने भी अदर बैंक या फिर जेस्ट मनी या आई सी आई सी आई या कोटक बैंक, ओला मनी, इन सब के साथ अगर होता है तो two point five percent charge करती है। बाकी कंपनियां भी मोर और लेस इतना ही चार्ज करती है। इंटरनेशनल कार्ड पे जो है three point five percent plus seven rupees per transaction ये चार्ज करती है। पेटीएम और पेपाल का जो स्टैंडर्ड चार्ज जो होता है वो एप्लीकेबल होता है। अमेरिकन एक्सप्रेस या डिनर क्लब पे two point nine five percent का चार्ज होता है। पे आउट, कैशग्राम, ये सारी चीजें आप अगर अकाउंट बनाएंगे तो आपको जो डेडिकेटेड मैनेजर मिलेगा काफी डिटेल में इन सब चीजों के बारे में आपको बताएगा। फिलहाल अगर आप अकाउंट बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर पहले ये सारे रेट्स वगैरह आप प्लीज चेकआउट कर लीजिएगा। इसमें अकाउंट बनाने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर क्रिएट अकाउंट या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करके आप वहाँ से भी डायरेक्ट अकाउंट बना सकते हैं। पेज पे आ जाएंगे, इस पेज पे वर्क ईमेल एड्रेस आपको डालना है, क्रिएट पासवर्ड, पासवर्ड डालना है, एक्सेप्ट करना है और प्रोसेस पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपसे जो है आपका नाम, एड्रेस, फोन नंबर, ये सारी डिटेल ये पूछेंगे एंड नेक्स्ट उसके बाद आपको अकाउंट वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। अकाउंट वेरिफिकेशन के लिए आपको जो है जी एस टी, अपना बैंक स्टेटमेंट, आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड, साथ में एक कैंसिल चेक आपको लगेगा। इसके अलावा और कुछ सबमिट करने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। और हाँ, जैसे ही आप जो ईमेल आईडी यहाँ पर डालेंगे सेम ईमेल आईडी पे एक ईमेल वेरिफिकेशन का मेल आएगा, उसे आपको क्लिक करके वेरीफाई कर देना है, that's it. जब आप लॉगिन करेंगे तो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा और यहाँ पर अगर देखेंगे तो स्विच टू टेस्ट, स्टार्टिंग में आपको स्विच टू प्रोडक्शन मोड पे जाना है। ये टेस्ट मोड पे अभी है। जब आपका अकाउंट अप्रूव हो जाएगा तो आपको प्रोडक्शन मोड में आना है। जैसे ही प्रोडक्शन मोड में, because मेरा ये लाइव अकाउंट है, आप देख सकते हैं ये ऑलरेडी सारा कुछ हो रखा है। तो यहाँ से Payment Gateway, पे आउट, अलग अलग प्लेटफॉर्म है, लेकिन मुझे Payment Gateway पे जाना है तो एक्सेस पे क्लिक करूंगा और मैं डायरेक्ट अपने Payment Gateway के ऊपर आ जाऊंगा। यहाँ पर आपको सारी डिटेल मिल जाएगी, today transaction, last settlement, unsettlement amount, यहाँ पे आपके ऑर्डर कितने हैं, व्यू ऑर्डर्स, ये सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। यहाँ पे सेटलमेंट का भी सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर भी रिफंड का भी देखने को मिल जाएगा। तो ये सारा डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाता है। क्रेडेंशियल में जैसे ही आप जाओगे तो यहाँ पर आपको दोबारा से एक बार पासवर्ड डालना पड़ेगा प्रोडक्शन में। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको क्रेडेंशियल मिल जाते हैं, आईडी होता है और सीक्रेट की नंबर होते हैं। इसी आईडी और सीक्रेट की नंबर के थ्रू ही हम shopify या फिर Woocommerce पे Payment Gateway इंटीग्रेट करते हैं। तो यहाँ से आपको वो क्रेडेंशियल मिल जाता है, बाकी सारी डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। बहुत ही सिंपल है, with in twenty four hours के अंदर ही पेमेंट सेटल हो जाता है, इंस्टेंट सेटलमेंट मिलती है आपको। आप पेपाल का भी अकाउंट यहाँ पर सेटअप कर सकते हो। अगर आपको इस टॉपिक पे डिटेल में वीडियो चाहिए तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, मैं इस पे डिटेल पे वीडियो बना दूंगा। चाहे क्रेडेंशियल कैसे आपको shopify के साथ इंटीग्रेट करना है या Woocommerce के साथ इंटीग्रेट करना है, आपको वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं उस पर भी डिटेल वीडियोस बना दूंगा। मैं काफ़ी टाइम से यूज कर रहा हूँ। फिलहाल ये मेरा एक ऐसा अकाउंट है जिसपे काफ़ी कम ट्रांजैक्शन होते हैं। मेरा जो मेन अकाउंट है वो कोई और है, ये सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए मैंने एक सेकेंडरी अकाउंट यूज किया है।
इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा, because इस चैनल पे इसी टाइप के इंफॉर्मेटिव वीडियोज आते रहते हैं। तो तब तक के लिए सेफ रहिए, सिक्योर रहिए। मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक पे। जय हिंद, नमस्ते।